नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं राजगिरा का शीरा। इसको हम राजगिरा का हलवा भी कहते हैं। व्रत के लिए sweet डिश है। तो इसके लिए चाहिए हमें एक बाउल राजगिरा का आटा, बाज़ार से इजीली अवेलेबल रहता है। दो चम्मच छोटे चम्मच घी, गुड़ लिया है मैंने आधी कटोरी, और ड्राई फ्रूट्स। एक बाउल के लिए दो बाउल पानी और उसमें गुड़ डाल के वो हम गरम कर लेंगे। एक बड़ी कढ़ाई में हमें लेना है घी। घी गरम हो जाए फिर इसमें हम डालेंगे राजगिरा का आटा और इसको अच्छे से तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। मैंने गरम पानी करने के लिए रखा है। यहाँ पे मैंने आधी कटोरी, एक कटोरी राजगिरे के आटे के लिए आधी कटोरी गुड़ यूज़ किया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग you गुड़ यूज़ कर सकते हो। आपको ज़्यादा मीठा हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। देखो तीन से चार मिनट के बाद इसने थोड़ा घी ऐसे सेपरेट हुआ जैसे लगता है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज होता है। और ये अभी पक्की तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे पानी, गुड़ का पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, एकदम से पूरा नहीं ऐड करना है। ये देखो ये आटा पूरा ऐसा पानी एब्सॉर्ब करता है, पूरा पानी एब्जॉर्ब हो रहा है। एकदम से पानी डाला तो पूरा भाप आ जाता है। अपने अकॉर्डिंग पानी डालना है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा तो करके मैंने पूरा पानी यूज़ कर रही हूँ। एक बाउल आटे के लिए दो बाउल पानी, सेम बाउल से। अच्छे से मिक्स करते रहना है इसको। ये देखो यहाँ पे मैंने पूरा पानी यूज़ कर लिया है और इसको तीन से चार मिनट के बाद पकने देंगे। तीन से चार मिनट के बाद देखो साइड साइड से घी सेपरेट हुआ है, वो घी छोड़ देता है पूरा। और ये हमारा शीरा बनके तैयार है। इसको हम अभी डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको सर्व कर लेंगे। ये देखो बहुत ही अच्छा कलर आया है, गुड़ की वजह से लाल ऐसा कलर आया है अच्छे से। आप चाहो तो आप चीनी भी यूज़ कर सकते हो। सेम अमाउंट में चीनी लेना है, जितना हमने गुड़ लिया था उतना ही आप चीनी ले सकते हो।
ये हमारी व्रत की sweet डिश तैयार है। तो आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। एंड नीचे दिए कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट भी लिख के बता सकते हो कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। So thanks for watching my recipes. Thank you.